दोस्तों, उम्मीद है तुम लोग ठीक ठाक होगे और ये वीडियो मैंने बनानी नहीं थी, लेकिन मैं बना रहा हूँ और उसकी वजूहात ये है कि शायद हो सकता है ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। अब शायद शायद और शायद और फिर शाहिद अफरीदी, वो वाला शाहिद, YOUNG STUNNERS और ASIM AZHAR, RAAMIS, ये सब लोग होपफुली, मैं गलत भी हो सकता हूँ, CHEN-K को जवाब देने वाले।
<laughs> Yeah, boy.
ओ नहीं यार, नहीं, ये मेरे को बर्दाश्त नहीं होगा, लेकिन भाई ये होने वाला है। और अगर ये हुआ, बम बम फटेगा बाबा। मैं आ, सोच रहा था कि ASIM AZHAR जवाब नहीं देगा क्योंकि उसका हिप हॉप से लेना देना कोई नहीं है। ये नहीं मैं कहूँगा कि वो रैप नहीं कर सकता, ऑब्वियसली अगर गाना गा सकता है रैप भी कर सकता है, लेकिन वही बात बार बार कह रहा हूँ कि मुझे शक है, मैं हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ क्योंकि इकट्ठे थे और आज से पहले आ, मैंने कभी इस तरह नहीं देखा, जब तक मैंने फॉलो किया हुआ है इन लोगों को तो मैंने नहीं देखा कि ये सारे इकट्ठे स्टूडियो में बैठे हों। और रिसेंटली ये जो इंसिडेंट हुआ है जिसमें CHEN-K ने बोला है कि मुझे धमकियाँ दी, क्या दिया, मुझे पर्सनल इशू है, और वन साइड स्टोरी मैं नहीं अभी बोलूँगा, मुझे दूसरी साइड की सुननी पड़ेगी। लेकिन अगर ये असल में होने वाला है तो हिप हॉप के सीन में फिर स्पार्क बजने वाला है और इस बार शायद पहले से बहुत ज़्यादा ज़ोर का बजेगा। पहले मुझे आ, मैं श्योर नहीं था रात को जब मैंने देखी इनकी स्टोरी, मैंने कहा शायद ऐसे ही मीटअप हो क्योंकि ASIM AZHAR यंगस्टर्स का काफ़ी अच्छा दोस्त है तो वो मिलते रहते हैं, तो मैंने कहा शायद वैसे ही अब दोस्त यार इकट्ठे हुए हों। लेकिन फिर सुबह CHEN-K का स्टेटस आया जिसके ऊपर उसने टोंट मारे हैं जस्टिन बीबर, स्नूप डॉग और एक और रैपर है, मुझे नाम भूल गया उनका, खलीफा कुछ है या विंस क्या कुछ इसका नाम है वो। और फिर RAAMIS का भी कहीं ना कहीं मजाक उड़ाया गया और हाई जोन को जो लेबल है उसको चर्च जोन कहकर मजाक उड़ाया गया और कहा कि ये इकट्ठे हिप हॉप को टेक ओवर करने की कोशिश करेंगे और इस तरह का टोंट मारकर चेज़ा लिया गया जो कि उसका हक है, वो कर सकता है। लेकिन ये सारी चीज़ें यही बताती हैं कि शायद, फिर से मैं कह रहा हूँ कि मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है, ये होने वाला है। और मुझे इस बात की गारंटी है कि इस बार अगर यंगस्टर ने या ASIM ने ये काम किया तो CHEN-K इसका जवाब वीडियो में या गाने में ज़रूर देगा, क्योंकि इस बार शुरुआत CHEN-K की तरफ से हुई है। CHEN-K के लोग डिसअपॉइंट हो जाएंगे अगेन अगर ये डिस या सीन शुरू हुआ तो डिसअपॉइंट हो जाएंगे, क्योंकि शुरुआत अब CHEN-K से है और CHEN-K जवाब देगा कि नहीं देगा इस बात का मुझे बिल्कुल पता नहीं है, लेकिन उसको देना चाहिए। बाकी आज के लिए यार यही खबर है और मैंने वाकई में ये वीडियो बनानी नहीं थी, लेकिन मैं एक्साइट इतना हो गया एज ए व्यूअर, मैं देखना चाहता हूँ और मैं पसंद भी करता हूँ। मैंने तुम लोगों को कहा अगर हिप हॉप के अंदर इस तरह के स्पार्क बज रहे हैं, अगर आ, ऑनलाइन तक ये सीन रहता है तो मैं ज़रूर पसंद करूँगा। पर्सनल इशू मतलब मैं किसी के घर जाके नहीं ये चीज़ करूँगा, लेकिन ऑनलाइन तक अब ये एक हिप हॉप का हिस्सा है, सारी दुनिया जानती है और जो ये कह रहा है कि लड़ाई नहीं होनी चाहिए, हिप हॉप का हिस्सा है। ये एक कैटेगरी है हिप हॉप की और ये शुरुआत ही कहीं ना कहीं हमारे हिप हॉप में ये होता ही होता है। तो अगर ये होने वाला है तो बाबा जी सीट बेल्ट बाँध लो, अगर होने वाला। तो मिलता तुम लोग को यार किसी अगली वीडियो पे। मैंने यही बोलना था, मैं फुल एक्साइटमेंट में हूँ। अगर ये हुआ तो बाबा जी फुल गेम में हम होंगे, हम इंजॉय करेंगे, देखेंगे कि क्या सीन होता है और क्या नहीं होता। मिलता तुम लोगों को किसी अगली वीडियो पे, तब तक के लिए।